आज हम बनाएंगे सच्चा साबू साबू दाना सदन डिलाइट. इसके लिए में चाहिए सच्चा साबू का साबू दाना. आधा कब सच्चा साबू साबू दाना को 2 कब पानी में 3 घंटे के लिए भिगो लें. तीन उबले हुए कच्चे केले ले इन्हें अच्छे से छील ले इसमें दो बड़ा चमच अलपाहार डेसिकेटिड कोकोनेट पाउडर डाली एक बड़ा चमच हरीमेच और एक छोड़ा चमच जिंजर गालिक पेस्ट डाली आधा कब भीगा हुआ सच्चा साबू साबुदाना भी डाल दे इसमें एक एक छोड़ा चमच लाल मिर्च पाउडर और सामबर मसाला डाले स्वाद अनुसा और नमक डाल कर सभी चीजों को अच्छे से मिला ले केले और साबुदाना को चमच की हेल्प से अच्छे से मैश कर ले आप इस काम के लिए फोर्क का इस्तमाल भी कर सकते हैं हाथों को गीला करके मिक्स्चर को कटलेट का आकार दे शेलो फ्राय करने के लिए दो बड़ा चमच तेल गरम करें और सभी कटलेट इसमें रखते जाएं हमेने मंदी आज पर कुरकुरा होने तक पकाना है एक और से गुलावी रंगाने पर पलट कर दूसरी और से भी पका ले सच्चा साबू साबूदाना सदन डिलाइट बनकर तयार है इस अपनी मन पसंद चटनी के साथ गरमा गरम परोसे झाल झाल झाल